तो फ्रेंट्स हेलो एंड वेलकम बाग तो वर यूट्यूब चानल और मैं आज आपको बताने वाला हूं हमारे मत्य प्रदेश परिवहन के बारे में जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं मत्य प्रदेश ट्रांसपोर्ट एक बहुत इंपॉर्टन चैप्टर है हमारे मत्य प्रदेश प्रदेश को या किसी भी शहर को जोड़ने का सबसे ज्यादा योगदान जो करता है मतलब हमारा परिवहन सबसे आविशक चीज है और जो किसी एक शहर से दूसरी शहर को जोड़ता है अब हम देखते हैं इसके आगे की जो हमारे मत्य प्रदेश जो है वह एक लैंड लॉक्त है मतलब यहां पर सभी जमीनी छेत्र यहां पर हमारे कोई भी सीमा जो है वह पान और वाटर तो अविलेबल नहीं है तो समुदरी मार्क से कोई रास्ता ही नहीं यह तो लैंड लॉक्ट है और उसके बाद फिर जो है फिर ट्रें का रास्ता है और तीसरा जो हमारा रोड का रास्ता इन तीनों के त्रू ही आना जाना पॉसिबल है MP के अंदर मैंने आपको एर ट्रांस्पोर्ट, बूट ट्रांस्पोर्ट, एंड रेलवेस तो यह चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों ही ट्रांस्पोर्ट है और इसके बाद जो है हमारा किसी प्रकार की कार्रम है जैसे क्रशी से संबंदित हो, संसाधन हो या हमारे उभगता हो कोई भी क अधेना के लिए किसी को लाने ले जाने के लिए विए टेंस्पोर्ट की आविशकता पड़ती है विए लिए टेंस्पोर्ट hanging के बाद सब्सें और डॉटर हो पिसज़ें नगिन और जो है जो है बहुत है है धारा है 2013 और इसका 1939 में अंभिके प्रफम एसा राज्य है कि जिसमें हमारे टूरिजम ट्रांसपोर्ट को लेकर के सबसे फर्स जो है पूरे इंडिया के अंदर वह MP है कि जिसने आमें ट्रांसपोर्ट की पॉलिसी बना कर दिए सब्सक्राइब और अभी करेंड सिच्वेशन में जो हमारे थान्सपोर्ट कमिशनर है मतलब हमारे परिवहन आयुक्त हैं उनका नाम है मुकेष्ट जैन तो यह हमारा मत्तपरदेश च्वेश्व सक्षान्स बताने वह हूं नाश्रल हाईवेस तो नाश्रल हाइवेस किसी रा मेंटिनेंस या बनानी का काम जो होगा वो हमारा सेंट्रल गॉवर्मेंट करता है तो अभी सेंट्रल मिनिस्टर जो हमारे परिवहन मंत्री है वो हमारे नित्रिन गठकरी जी तो थैंक्स वार वाचिंग और प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब